बिहार से कई हजार किलोमिटर दूर जापान की राजधानी टोक्यों में जब काउन यात्रा निकली तो वहां के लोग चुपचाप उसको निहारते रह गए। लोग देखते रह गए कि आखिरकार ये तमाम लोग किसके भक्ती में जूमते हुए काउन लेकर सड़क पर निकल चुके हैं 90 किलोमिटर तक बिहार और जारखंड के लोगों ने मिलकर काउन यात्रा निकाली और जब बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार को इसके बारे में पता चला तो बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने पत्र लिख कर वहां के बिहारीयों को शुभकामन आपको बताएंगे कि कैसे सुल्तान गंज से मा गंगा का जल लेकर जापान के टोक्यो में गए और वहां पर जाकर 90 किलोमीटर लंबी कामण यात्रा कुनों ने निकाला बगे नमस्कार में नाम है मोहित कुमार सिंग और आप जनता जंक्षन देख रहे हैं यह वीडियो रोड़ बेज एप के दुवरा प्रहुजित है रोड़ बेज बिहार का एक ऐसा स्टार्ट अप है जो आपको वन वेट टेक्सी राइट और कार पूलिंग की सुविधा बयाधी कम पैसों में उपलब्ध कराता है वन वेट टेक्सी राइट का मतलब कि अगर आप रोड़ बेज की टेक्सी से कहीं जाते हैं तब आपसे सिर्फ एक तरफ का किराया लिया जाएगा जो की बेह सस्ता होगा तो अगर रोड़ बेज के साथ यात्रा का आनंद लेना चाहते हैं तो अभी प्लेश्टोर पर जाएए रोड़ बेज नाम का एप होगा उसे डाउनलोड कीजिए और यात्रा का आनंद लीजिए अब वो वापस आते हैं अपने ख़बर पर खबर के मुताबिक जापान की राजधानी टोकियो में बिहार और जारखंड के 250 परिवार रहते हैं और 250 परिवार अब जब वहाँ पर रहते हैं तो उन्हों ने सोचा कि भगवान शिव का भगवान भोले का सावन महीना ऐसे कैसे बिज्जाए हम लोग कावन यात्रा बिह तो निकालते हैं हम लोग कावन लेकर दवरते हुए भगवान भोलो के दरबार में जाते हैं तो टोकियो में भी हम लोग कावन यात्रा निकालेंगे तैयारी सुरू होते हैं सुल्तान गंज से मा गंगा का जल मंगाया जाता है चुकि देवघर में बाबा को मा गंगा का ज जल ही चड़ता है तो सुल्तान गंज से गंगा का जल पहुंचा जापान की राजधानी टोक्यों में कई हजार किलोमेटर तक जहाद से गंगा का जल सफर करता है और जब टोक्यों में उतरता है तब उसके बाद आगे की तैयारी शुरू होती है अब आगे की तैयारी में क्य लोग शखाता है वहाँ पर 250 जो हिंदु परिवार है बिहार और ज़ारखंड के जापान की राधधानी टोक्यों में उन्होंने अपने हाथ से कावण बनाना शुरू किया अपने हाथ से उन्होंने इस परकार का कावण बनाया आप यहां पर देखेंगे तमाम लोग अपने हाथों से कावर बना कर आगे एक डब्बे में मा गंगा का जल लटका कर जापान की सड़कों पर निकलते हैं एक दूसरे का वो लोग पैर धोते हैं और यहां पर बिहार फाउंडेशन की टिशट को भी आप देखेंगे बिहार और बिहार जारखंड एसोसियेशन इन दोनों जो संगठन है अप कहिए इनके द्वारा मिलकर यह सब कुछ किया गया और जो जापान की राजधानी से तस्बीरे सामने आती हैं कि वहां पर 90 किलो मिटर तक भगवान सिव के मंदिर का सफर तैकिया बिहारी भक्तों ने जार मंत्री ने पत्र लीकर शुब कामना बेजी और धन्यवाद कहा कि आपने बिहार की संस्कृती भारत की संस्कृती का मान सम्मान बिदेश में बढ़ाया उसका परचम लहराया फिलाल यह तमाम तस्वीरे सोशल मीडिया पर खुब वायरल है एकदम जोड़दार तरीके से व लाइन से निकलता है तो जापानी वहाँ पर देखते रहते हैं कि आखिर अभी क्या हो रहा है फिलाल हमने आपको इसकी पूरी कहानी बता दी आप तक हमने कामण यात्रा की बिहार जारखन से हजारों किलिम्टर दूर जापान के राजधानी की कामण यात्रा की पूरी कहा सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे तमाम ख़वरों के लिए मरदद बने रहीएगा वीडियों इंपर समाप्त करते हैं कैमरे बिशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंग बहुत हो धन्यवाद